बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और दुआ करती हूँ आप जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें। आज हम बना रहे हैं tikka but. ये जो है गाइस, सबसे पहले मैं आपको बट साफ़ करने का बता देती हूँ कि किस तरह साफ़ होती है। तो ये देखिए गाइस, ये जो है बट है, अब मैं आपको साफ़ करने का बताती हूँ। ये मैंने एक इसमें से बोटी उठाई है, एक पीस, और ये मैंने इसके कोने में से जो है इस गाइस इसके ऊपर जो है एक झिल्ली सी होती है, मैं उसको खींच कर देखें आप लोग, मैं उतार रही हूँ और ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। ये बट जो होती है ये इसी तरह साफ़ की जाती है और ये तरीका बहुत कम लोगों को पता है। बहुत से लोग तो बस ऐसे ही इसको साफ़ कर लेते हैं, लेकिन जो असल तरीका है गाइस वो यही है कि इसके ऊपर से एक झिल्ली होती है बारीक सी, वो जो है आप उसको नाखून की मदद से, चुटकी की मदद से इसको आप नोच कर उतार सकते हैं, आसानी से उतर जाती है गाइस। और जो है फिर ये बिल्कुल साफ़ हो जाती है और जो गंदगी होती है वो बिल्कुल हट जाती है इसके ऊपर से और बिल्कुल जो है ये चिकन की बोटी की तरह साफ़ नज़र आने लगती है फिर। तो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं मैं किस तरह इसको साफ़ कर रही हूँ। और ये एक तरफ होती है, कभी-कभी जो है ये दो साइड पे भी होती है गाइज़, तो आप लोग देख लीजिएगा कि अगर ये आपकी ये जो बट है इसकी दूसरी साइड पे भी है तो आप उसको भी उतार लें। और ये देखिए कितनी साफ़ हो गई है, बिल्कुल चिकन की जैसी लग रही है। और मैं आपको एक दफ़ा और साफ़ करके दिखाती हूँ कि किस तरह साफ़ करनी है आप लोगों को। ये देखिए मैंने एक और बोटी उठाई है और इसको कोने पे से नाखून की मदद से मैं इन दो उन्हों को मतलब जो झिल्ली है उसको अलग कर रही हूँ बोटी से। ये देखिए गाइस कितनी साफ़ साफ़ नज़र आ रही है। देखें आप लोगों को कि किस तरह हमें उतारनी है ये, और ये बिल्कुल साफ़ हो जाती है गाइस। ये देखें आप, बट देखें आप लोग कितनी साफ़ हो गई है। और ये देखें ये दूसरी साइड पे भी थोड़ी सी कुछ लगा हुआ नज़र आ रहा था, तो मैंने जो है इसको भी साफ़ कर दिया है नोच कर। ये ज़रा सी स्किन इसके ऊपर भी लगी हुई थी एक साइड पे, तो मैंने इसको भी अच्छे से उतार दिया है गाइस। आप लोग भी ऐसे ही करिएगा। तो गाइस अब मैं आपको दोबारा से मैं आपको एक दफ़ा और दिखा देती हूँ ताकि आपको सही से अंदाज़ा हो जाए कि हमें साफ़ किस तरह करनी है। तो ये देखिए मैंने एक और पीस उठाया है और इसको मैं नाखून की मदद से अलग कर रही हूँ। गाइस ये बहुत अच्छे से और जल्दी हो जाती है और आप इसको पानी में नहीं भिगोएं और जो है इसी तरह सूखी बट जो है जल्दी से साफ़ हो जाती है। अगर आपने पानी में भिगो दिया, गीली हो गई तो इसमें टाइम लग जाएगा आपको, क्योंकि वो चिकनी हो जाएगी तो आपसे सही से पकड़ी नहीं जाएगी। ये देखिए मैं किस तरह आराम से उतार रही हूँ इसको। आप भी ऐसे ही इसको साफ़ कर लिएगा।
तो गाइस ये देखिए कितनी साफ़ सुथरी हो चुकी है ये। और अब जो है हम इसमें अपनी कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो गाइस ये एक चमचा मैंने इसमें नमक ऐड करा है और हाफ टी स्पून मैंने जो है इसमें हल्दी पाउडर ऐड करा है। और मैं अच्छे से इसको मिलाऊंगी। नमक से जो है ये जो है गीली हो जाएगी, मतलब अपना पानी छोड़ देगी। और हल्दी और जो है ये लहसुन लहसुन का पेस्ट मैं डालनी हूँ इसमें, अदरक नहीं ऐड करी है मैंने, सिर्फ लहसुन का पेस्ट है ये टू टेबल स्पून ये मैंने ऐड करा है। और हल्दी और लहसुन से इसकी जो स्मेल होती है गाइस वो ख़त्म हो जाती है बिल्कुल। आ, ये एक ट्रिक होती है इसकी स्मेल ख़त्म करने के लिए। तो अब जो है मैं इसको बाउल में निकाल दूंगी और इसको ढक कर तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए रख दूंगी ताकि इसकी स्मेल वगैरह सब ख़त्म हो जाए। तो गाइज़ ये देखिए पंद्रह मिनट हो गए थे और मैंने इसको गर्म पानी से अच्छे से तीन से चार दफ़ा मैंने बहुत अच्छी तरह गाइस मसल मसल कर मैंने इसको धो लिया है। और अब ये जो है बिल्कुल साफ़ सुथरी हो गई है। ये देखिए गाइस बट बिल्कुल साफ़ है। तो गाइस ये एक किलो बट ली है हमने, तीन अदद प्याज है, लहसुन अदरक का पेस्ट वन वन टीस्पून, ये है tikka मसाला टू टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, नमक हाफ टी स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून और हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून। तो चलिए गाइस इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मैंने एक कुकर लिया है और उसमें सबसे पहले बट ऐड कर दी है, इसमें जो है बट डाल दी मैंने सारी की सारी। और अब जो है मैं ये जो जितना भी मैंने सामान निकाला हुआ है गाइस ये सब मैं इसी में ऐड कर दूंगी। आ, प्याज डालूंगी अब। ये देखिए मैंने प्याज ऐड कर दी है और जो मसाले वगैरह मैंने निकाल के रखे हुए हैं वो भी मैं सब इसी में ऐड कर दूंगी। और इस टाइम पर गाइस हमें जो है ऑयल नहीं डालना है इसमें। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैंने सारी चीज़ें इसी में ऐड कर दी हैं। और अब जो है मैं तकरीबन तीन गिलास इसमें पानी डालनी हूँ ताकि जो है हमें ये जो बट है वो अच्छे से गलानी है। तो अब मैंने कुकर बंद कर दिया है और तकरीबन 20 मिनट के लिए मैंने मीडियम फ्लेम पे गाइस इसको रखा है। तो मिलते हैं 20 मिनट के बाद। तो ये देखिए गाइस 20 मिनट हो गए थे और पानी इसका बिल्कुल ख़त्म हो गया है। और अब जो है मैं इसको थोड़ा सा चलाकर और बंद कर दूंगी चूल्हे को। और ये देखिए गाइस मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें आधा कप मैंने ऑयल डाला है और इसको मैंने अभी गर्म नहीं करा है ऑयल को। और मैं इसमें जो है बट जो हमने गला के रखी हुई है वो ऐड कर देंगे। तो गाइस ये देखिए मैंने जो है बट इसमें ऐड कर दी है। और अब जो है मैं जो मीडियम फ्लेम पर इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए पकाऊंगी ताकि इसका जो ये जितना पानी हमें थोड़ा बहुत नज़र आ रहा है वो खुश्क हो जाए। तो गाइस इसको मैंने कवर लगा दिया था।
दस मिनट हो गए थे, ये देखिए इसका पानी जो है तकरीबन ख़त्म हो गया है, बस ये अब भुनेगी अच्छे से। अब हमें इसको अच्छी तरह भूनना है। तो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं मैं इसको किस तरह अच्छे से भून रही हूँ और मुझे जो है इसको भूनते हुए तकरीबन पाँच मिनट लगे थे और पाँच मिनट में ये अच्छे से भुन गई थी। ये देखिए, अब हम इसमें दही ऐड कर देंगे। ये दही जो है एक पाव है और जो है एक किलो बट में जो है एक पाव दही जाती क्योंकि गाइस हम लोग tikka but बना रहे हैं, इसलिए इसमें एक पाव दही लगेगी पूरी। और अब मैं देखें आप लोग किस तरह मैं इसको अच्छे से मिला रही हूँ और इस तरह अच्छे से मिलाते हुए मुझे भूनना है इसको। तो गाइस जब तक हम इसको दही को मिला रहे हैं, आप लोग जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी वीडियो बर वक्त देखने को मिले। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताया करें। ये देखिए गाइस, ये भुन गई थी अच्छे से और अब मैंने ये कसूरी मेथी ऐड करी है, टू टेबल स्पून थी ये। और इसको मैंने पहले ही पानी में भिगो कर रख दिया था ताकि मिट्टी वगैरह जो है इसमें से निकल जाए। और मैंने इसको अच्छे से छान कर और इसमें डाल दिया है। अब मैं इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर दूंगी ताकि इसका भी फ्लेवर आ जाए और खुशबू आ जाए अच्छे से। तो गाइस ये देखिए मैंने हरी मिर्ची ऐड कर दी है और इसको अच्छे से भूनना है हमें जब तक इसमें ऑयल नहीं नज़र आने लग जाए। गाइस ये बहुत ही अच्छी बनती है, आप लोग भी इसको ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe मेरी कैसी लगी। तो अब मैं इसको दो मिनट के लिए दम पर रख दूंगी ताकि इसमें हरी मिर्चों का जो फ्लेवर है और खुशबू है वो आ जाए। ये देखिए गाइस दो मिनट हो गए थे और बट जो है बिल्कुल तैयार है। और अब हमें इसमें कोयले का धुआं लगाना है। तो ये देखिए मैंने एक कटोरी रख दी है, इसमें कोयला रख दिया है और अब मैं इसमें ज़रा सा ऑयल डाल के इसको कवर लगा दूंगी ताकि इसमें जो है बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाए धुएं की। ये देखिए गाइस बट जो है तैयार हो गया है हमारा सालन बिल्कुल ज़बरदस्त और इसमें से खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी। और गाइस आप लोग इसका लुक देखिए कितना अच्छा है, ये शक्ल से ही कितनी अच्छी लग रही है और जितनी ये देखने में अच्छी है उससे ज़्यादा ये खाने में अच्छी थी। मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस हमारे सालन का फाइनल लुक tikka but. आज तक आपने ये recipe कहीं नहीं देखी होगी, आप लोग इसको ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि मेरी ये recipe आपको कैसी लगी, ताकि मेरी भी हौसला अफजाई हो और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी recipe और अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकूं। चलती हूँ गाइस, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।